हेलो एवरीवन, नमस्कार, welcome back again to EduVerse channel. मैं आपका एजुकेटर सैयद शाहबाज दिल से स्वागत करता हूं हमारे EduVerse चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम रोज़ाना जो है current affairs के लिए डेली वीडियो डालते हैं। ओके, तो आज जो मैं कवर करने वाला हूँ इंपॉर्टेंट फोर्टीन और 15th जनवरी के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो सारा कुछ मैं आपको पढ़ाऊँगा। ठीक है, हमारे EduVerse चैनल पे आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। Very very important current affairs हैं, मैं डिटेल एक्सप्लेन करूंगा, इसके बेसिक्स से लेकर इसका बैकग्राउंड क्या है, सब कुछ हम पढ़ेंगे दोस्तों इसमें। जैसा कि हम डेली फॉलो करते आ रहे हैं उसी पैटर्न को फॉलो किया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जितने और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं वो आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहेगा दोस्तों। ओके, उसके अलावा भी अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे जो Instagram पेज है, ओके, वहाँ पे भी आप ज्वाइन हो सकते हैं दोस्तों। डेली आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, न्यूज़ देखने को मिलते हैं। एंड सेकंड थिंग इज़ आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन हो सकते हैं। <coughs> ओके, जहाँ पे इस लेक्चर की PDF वगैरह और इसके अलावा भी हमारे जो दूसरे एजुकेटर है प्रकाश जी, वो बहुत ही बढ़िया हिंदू न्यूज़ आर्टिकल की एनालिसिस करते हैं। ओके, तो वो भी देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया जाता है जो कि डायरेक्टली आपको एग्जामिनेशन मेंस आंसर राइटिंग में काम आता है दोस्तों। उसकी भी वीडियो या फिर उसका भी PDF जो है इसी Telegram चैनल पे अपलोड किया जाता है। तो अभी तक आपने नहीं ज्वाइन किया है तो आई रिक्वेस्ट हूँ कि प्लीज़ आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप डायरेक्टली वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। So let's start without any delay. तो आज का जो पहली न्यूज़ है दोस्तों, जो कि PIB से निकाली गई है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं इनके आर्टिकल्स भी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उन्होंने एक न्यूज़ पब्लिश किया कि cabinet has approved setting up of national level multi state cooperative export society. ठीक है, तो एक national level multi state cooperative export society को बनाया जाएगा अंडर MSCS act 2022। ठीक है, तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे वन बाय वन कि क्या है ये मल्टी कोऑपरेटिव सोसाइटी और किस तरह से इनके फीचर्स हैं और किस तरह से लोग काम करते हैं, क्या क्या है, सब कुछ मैं आपको इस लेक्चर में बताने वाला हूं दोस्तों। So let's start. तो पहला, अगर आप ये ये एक्चुअली PIB का आर्टिकल था जो मैंने आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर आप बात करेंगे तो रिसेंटली कैबिनेट ने 3 नेशनल लेवल M S M S M S C S को जो है अप्रूव किया है, ताकि हम लोग जो है सहकार समृद्धि, जो कि प्रॉस्पेरिटी थ्रू कोऑपरेशन, इस ऑब्जेक्टिव को हासिल कर पाए दोस्तों। We can achieve the prosperity through cooperation, मतलब किस तरह एक you know अपने आप में साथ देकर हम प्रॉस्पेरिटी अचीव कर सकते हैं through inclusive growth model of cooperatives. इसके लिए तीन actually it's a three national level multi state cooperative society को बनाया गया है। ठीक है, आप सभी लोग जानते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी जो एक स्टेट सब्जेक्ट होता है, right. State subject is nothing but जहाँ पे सिर्फ स्टेट्स जो है लॉज को बना सकते हैं, सेंट्रल सब्जेक्ट हो गया, राइट, या फिर कॉन्करेंट सब्जेक्ट्स होते हैं जहाँ पे दोनों पे भी काम कर सकते हैं। दो cooperative society is a state subject and it is regulated by centre under MSCS Act 2022। और मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी वो ऐसे कोऑपरेटिव सोसाइटी है जहाँ पे कोई स्टेट के लिए कन्फाइन नहीं होता है दोस्तों, राइट। इसमें आपको कई तरह के स्टेट्स का इंटरेस्ट डेवलप होता है और कई तरह के इंडिविजुअल्स के इंटरेस्ट यहाँ पे डेवलप होते हैं। तो इसीलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, इसके ऊपर सेंट्रल लॉ बना रही है, not this state law. Even though even though it is a state subject, but here the central government has designing this law. ठीक है, समझ में आ गया आपको। अब तीन सब्जेक्ट्स तो आपको पता होंगे, स्टेट सब्जेक्ट्स हो गया, सेंट्रल सब्जेक्ट्स हो गया, कॉन्करेंट सब्जेक्ट्स हो गया। कॉन्करेंट में मतलब क्या है, जहाँ पे सेंट्रल और स्टेट दोनों भी अपने लॉज बना सकते हैं। बट इवन दो ये cooperative society completely state subject है, यहाँ पे सेंट्रल लॉ डिजाइन कर रही है because it is not confined to one state, right. It will serve interest of individual in more than one state दोस्तों। चलिए, so in related to development, Ministry of Cooperation is planning to set up world largest university for cooperative sector, जिसमें ये लोग जो है कोऑपरेटिव एजुकेशन को प्रमोट करेंगे, उनकी ट्रेनिंग को प्रमोट किया जाएगा, ओके, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा यहाँ पे, right. And this cooperative university will award degrees for managerial position, diplomas हो गए या फिर कोई सुपरवाइजरी जॉब्स हो गए या फिर कोई सर्टिफिकेट्स आपको प्रोवाइड करवाने हैं तो वो भी जो है इस यूनिवर्सिटी के ज़रिए से आपको प्रोवाइड किया जाएगा दोस्तों। So very very important steps लिया गया है रिसेंटली कैबिनेट के द्वारा। तो आने वाले एग्जाम में इसके ऊपर डेफिनेटली एमसीक्यूज बनने के बहुत सारे चांसेस है दोस्तों। ठीक, चलिए, सो अभी देखते हैं कौन से कौन से तीन सोसाइटीज़ हैं जो डेवलप किए गए हैं इसके अंडर। पहला हो गया national multi state cooperative export society, ये नाम आप याद रख लीजिए, okay, export society. So actually एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करेगा for all the exports related terms, चाहे वो गुड्स एंड सर्विसेज हो, ओके, चाहे वो export and import of oil, सब कुछ हो गया दोस्तों, इसी के अंडर आएगा। And cooperative society includes primary societies, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट आएगा, स्टेट आएगा, देन नेशनल लेवल फेडरेशन आएगा दोस्तों, ठीक है। So M C C S can become its member, okay. उसके बाद अगर आप देखेंगे तो higher exports will increase production of goods and services and it will also increase the employment opportunity. This is a basic one, okay. So here they are trying to integrate with the employment दोस्तों। What they are doing, they are trying to integrate with employment, okay. Employment से इसको इंटीग्रेट किया जा रहा है, okay. So that's why higher exports will increase production of goods and services and increase employment opportunities. So increased export will promote make in India. आप सभी लोग जानते हैं uh, किस तरह से हमारे एक्सपोर्ट्स अगर इंक्रीज होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट हम लोग मेक इन इंडिया के ही भेजेंगे बाहर। तो <laughs> they are also relating to the Atmanirbhar Bharat, that is self dependency, okay.
Self dependency, help cooperatives in getting benefits of exports दोस्तों, ठीक है। So higher exports will increase the production of goods and services and increase our employment opportunity. So this, see how they are integrating with each other, ये important है आपको। तो नेक्स्ट है हमारा national multi state cooperative organic society. Okay, so unlock demand and consumption of organic products in domestic and global products. It will also help farmers to get high price of organic product through aggregation, marketing and branding. तो इसके ज़रिए से क्या होगा, जो भी फार्मर्स हैं जो प्योरली ऑर्गेनिक फार्मिंग पे डिपेंड है दोस्तों, ओके, ऑर्गेनिक फार्मिंग पे डिपेंड है। जैसे कि मान लीजिए सिक्किम स्टेट है, सिक्किम इंडिया का ऐसा पहला स्टेट है जो कंप्लीट ऑर्गेनिक पे डिपेंड है, राइट। क्या मुझे बता सकते हैं कि ऐसे कौन सी यूनियन टेरिटरी है जो ये कंप्लीट ऑर्गेनिक फार्मिंग हो चुकी है दोस्तों? कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा, ठीक है। मैंने तो स्टेट बता दिया आपको कि इंडिया में सिक्किम है जो फर्स्ट स्टेट बना है कंप्लीट ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहा है। आप मुझे यूनियन टेरिटरी बताइएगा कि कंप्लीट ऑर्गेनिक फार्मिंग में कौन सा यूनियन टेरिटरी है, ठीक है। तो यहाँ पे उनके प्रोडक्ट्स को मार्केटिंग करने के लिए, ब्रांडिंग करने के लिए, राइट, उनको अच्छे प्राइस दिलवाने के लिए इस तरह की सोसाइटी काम आती है। They will also provide the institutional support, certification, storage, processing etcetera. अगर किसी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट को, ओके, गवर्नमेंट का धब्बा लग जाता है ना, जब भी कोई सर्टिफिकेट मिल जाती है ना, तो इसका जो सेल है बहुत ही रैपिडली इंक्रीज होगा दोस्तों, बिकॉज पीपल बिलीव कि इट इज़ क्वालिटी मेड बल्कि, ठीक है। तो इसीलिए सर्टिफिकेशन हो गया, उसके स्टोरेज, प्रोसेसिंग, सब कुछ ये ऑर्गेनिक सोसाइटी वाले देख लेते हैं। And last but not the least, national multi state cooperative seed society, okay, seed society. So it will act as an apex organisation, मतलब एक टॉप ऑर्गेनाइजेशन की तरह काम करेगा for production, procurement, processing, branding, labelling, okay, storage, marketing, distribution. किसका? सीड्स का दोस्तों, ठीक है। सब कुछ यही हैंडल कर रहा है दोस्तों। It's, that's why it is called as an apex organisation, मतलब सारा कुछ इसी में इंक्लूड है, प्रोड्यूसर से लेकर कंज्यूमर तक जितने भी स्टेप्स हैं वो सारे स्टेप्स इन्होंने बता दिए हैं यहाँ पे। प्रोडक्शन करो, उसके बाद वहाँ से प्रोक्योर करो, उसके बाद उसको प्रोसेस करो, किसी ब्रांड का नाम लगाओ, उसका लेबलिंग, पैकेजिंग, राइट, पैकेज होने के बाद कहाँ पे स्टोर करना है, स्टोर करने के बाद मार्केट में कैसा बेचना है, सब कुछ, यानी एंड यूज़र तक, एंड यूज़र तक जितने भी स्टेप्स हैं सारा कुछ यही सीड सोसाइटी हैंडल करेगी, ठीक है। उसका develop system for preservation and promotion of indigenous natural seeds को प्रमोट किया जाएगा यहाँ पे, और increase seed replacement rate, right, और ये इंश्योर किया जाएगा कि फार्मर्स को क्वालिटी सीड कल्टीवेशन दिया जाएगा, ठीक है। जो भी सीड्स लोग, अ, उगाते हैं वहाँ पे लगाते हैं ना, तो उनकी क्वालिटी सीड्स, ऐसा नहीं कि ख़राब हो जाए, उससे फसल ना निकले, because it will also, this quality seed will also reduce dependence on imported seeds, और इसकी वजह से क्या है, हमारी रूरल इकोनॉमी बूस्ट होगी, फ्रूट स्ट्रेंथन होगा। In fact our industries, our domestic industry will also get boost, okay, ये पॉइंट भी आप ऐड कर सकते हैं दोस्तों।
इनको भी अच्छा खासा बूस्ट मिल सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट न्यूज़। आई होप कि यू हैव अंडरस्टैंड दिस। तीन टाइप की सोसाइटी है, national multi state cooperative export society, national multi state cooperative organic society, national multi state cooperative seed society. Okay, सबके फंक्शंस मैंने बता दिए, सबके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने शेयर कर दिए, तो अच्छे से याद कर लीजिए, एग्जाम में आपको डायरेक्ट एमसीक्यूज पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए next, ministry of consumer affairs food and public distribution names free grain scheme. जो पहले फ्री ग्रेन स्कीम हुआ करती थी, अभी इसको प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना रीनेम कर दिया है दोस्तों। ओके, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसका नाम बदला दिया गया है। So centre has name its new integrated food security scheme for providing free food grains to Antyodaya Anna Yojana and primary household beneficiaries under National Food Security Act 2013 as, ठीक है, इसमें देखिए ये प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना अन्ना योजना है, इसमें दो स्कीम्स को सबज्यूम्स कर दिया गया है, ठीक। पहले क्या है अंत्योदय अन्न योजना और प्राइमरी हाउस होल्ड, ये दोनों चीज़ों को इसने सबज्यूम कर लिया और दोनों को मिला के एक ही नाम रख दिया है। क्या नाम रखा है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्ना योजना। Very very important. So इसका मकसद यह है कि it will strengthen the provision of N F S A 2013 in terms of accessibility. Okay, किस तरह से आप एक्सेस कर रहे हैं, easily access should be there. Affordability, the prices should not be more, याद रख लीजिए, prices should not be more. Even a low lower middle class people और lower below poverty people should also get affordable. Okay, and availability, this is also very very important. Okay, it should not be out of stock unnecessarily, it should be available of food grains. It will subsume two subsidy scheme, Department of Food and Public Distribution. Clear? This food subsidy to FCI, so actually it is in the form of consumer subsidy दिया जाता है आपको, राइट? यहाँ पे सब्सिडीज दी जाती है ताकि लोग जो है प्रॉपरली इसको हैंडल कर पाए। And difference between economic cost जो भी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया उठा रहा है यानी इनकर कर रहा है उसके, and as realise central price and buffer subsidy cost दिया जाएगा, right. And this food subsidy for decentralise procurement states dealing with procurement, allocation and delivery of free food grains to states under National Food Security Act. Basically बस इतना याद कर लीजिए आप कि यहाँ पे फूड सब्सिडी दिया जाएगा फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को ताकि वो लोग अच्छे से प्रोक्योर कर सकें और उसको प्रॉपरली स्टोर कर सके। There should be lot of availability, right. Next बात करें तो जो स्कीम्स मैंने बताया था आपको क्या डिफरेंस है दोनों के बीच में, ये मैं आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ डिफरेंस। सो अर्लियर क्या होता था, so national food safety act इन्होंने कुछ फूड ग्रेन्स को एंटाइटलमेंट किया था दोस्तों। मतलब क्या है, देखिए थर्टी फाइव के पर के जी, के थर्टी फाइव के जी जो है पर हाउस होल्ड को दिया जाता था। मतलब कौन से स्कीम के अंडर, अंत्योदया अन्ना योजना की बात कर रहा हूँ मैं। ओके, सॉरी मुझे माफ़ कीजिएगा, मुझे स्पेलिंग्स थोड़े ये टफ लगते हैं, मैं सिर्फ सिंपल लिखता हूँ ये ए वाई, ठीक है। सो थर्टी फाइव के जी पर हाउस होल्ड दोस्तों, ओके, पर हाउस होल्ड दिया जाएगा अंडर अंत्योदय योजना and 5 KG पर पर्सन टू किसमें, पी एच एच। पी एच एच का मतलब क्या है, प्राइमरी हाउस होल्ड। ओके, इस तरह से सेट किए थे। एट सब्सिडाइज रेट अगर बात करें तो इसमें कुछ सब्सिडाइज रेट में आपको दिया जाता है, मतलब, अ, 3 रुपये पर केजी हो गया या 2 रुपये, राइस की बात कर रहा हूँ मैं। वही अगर वीट की बात करें तो 2 रुपीज़ पर केजी वीट हो गया, राइट, एंड 1 रुपी पर केजी आपको कोर्स जो ग्रेन्स होते हैं, अ, ये सारा कुछ इसमें दिया जाता है दोस्तों, ठीक है। वही अगर बात करें अभी नाउ गवर्नमेंट क्या किया, इस सब्सिडीज प्राइस को निकाल के and they are providing free of cost. Okay, now अगर आप बात करें आप तो ये सब्सिडीज को डन अवे कर दिया है। Okay, they have give away and now they are providing the food grains free of cost, okay, for a year, एक साल के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। हाउएवर ये जो एडिशनल क्वांटिटी है of 5 K G food grain will not be provided दोस्तों। सो 5 के जी का जो फूड ग्रेन है वो निकाल दिया गया है, this they are providing for the free, not provided. So this is the difference between this two. I hope कि अंडरस्टैंड। तो चलिए नेक्स्ट इस पे चलते हैं। Next question, next important current affair है हमारा, centre clears 2600 crore incentive scheme to promote RuPay BHIM UPI. थोड़ा मैं पेन चेंज कर लेता हूँ कलर, क्योंकि रेड रेड हो जाएगा ये। Which colour will be fine, it is fine. चलिए, तो centre clears 2600 crore incentive scheme to promote RuPay and BHIM UPI दोस्तों। सो रिसेंटली 2600 करोड़ सेंटर ने क्लियर किया है ताकि जितने भी यूपीआई पेमेंट्स है उसको हम प्रॉपरली प्रमोट कर पाए दोस्तों। Okay, the scheme is to promote RuPay debit card, low value BHIM UPI transaction, merchant to merchant, okay, जितने भी इसको प्रमोट कर पाए। एंड ये बैंक को जो है फाइनेंशियल, uh, इंसेंटिव दिया जाएगा दोस्तों। Okay, again I will change it. Okay, so bank को क्या करते हैं, फाइनेंशियल इंसेंटिव्स दिया जाता है, ठीक है। आई थिंक थोड़ा ज़्यादा मोटा हो गया भाई, right. So bank should provide financial incentives for promoting the point of sale, जिसे हम पीओएस भी कहते हैं। क्या कहते हैं, पीओएस भी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। एंड ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन, जितने भी ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन होते हैं, जैसे कि रूपे कार्ड ले लीजिए, ओके, यूपीआई पेमेंट जो भी आप कर रहे हैं ना, वो सारा कुछ होता है। And they will also promote UPI lite and UPI 123 पे। आप जब भी आप अगर आप भीम ऐप यूज़ कर रहे हैं ना, भीम ऐप, तो आपको जैसे ही वो ऐप खोलेंगे तो आपको एक ऐड आएगा यूपीआई लाइट बोल के, right. So this UPI Lite and UPI 123 Pay has economical and user friendly digital payment solution. Okay, and UPI Lite is on device wallet features by National Payment Corporation of India, याद रख लीजिए।
यूपीआई लाइट क्या होता है? एक ऑन ऑन डिवाइस वैलेट है जो कि एनपीसीआई के द्वारा इसको बनाया गया to allow users to make small value payments up to 200 offline दोस्तों, यहाँ देख लीजिए। ओके, मतलब दो सौ रुपये तक आप जो है ऑफलाइन भेज सकते हैं UPI lite. Okay, next UPI one two three pay is an instant payment system for feature phone non smartphone users. Okay, जो भी स्मार्टफोन यूज़ नहीं कर रहे हैं, जैसे कि आजकल जो एंड्रॉयड वगैरह यूज़ आते हैं ना, वो यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो उनके लिए यूपीआई वन टू थ्री पे है दोस्तों, कि इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम है। नॉन बाकी के एंड्रॉयड और स्मार्टफोन यूज़र्स के लिए तो भीम है ही है हमारे पास, राइट। तो इसको प्रमोट करने के लिए बैंक्स को भी फाइनेंशियल इंसेंटिव्स दिया जाएगा। इन एडिशन एनपीसीआई ने क्या किया, इस बार एनआरआईज को भी अलाउ कर दिया। जी जी हाँ, has allowed NRIs non resident Indians with NRE, NRE मतलब non resident external, okay, in ten countries to use the UPI platform. कितने कंट्रीज में अलाउ किया है? दस कंट्रीज दोस्तों, ठीक है। टेन कंट्रीज आपको लिस्ट यहाँ पे नीचे दिख रही होगी, क्या क्या है। पहले सिंगापुर हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, right, Canada, Hong Kong, Oman, Qatar, USA, Saudi Arabia, UAE and United Kingdom. These are the ten countries which have been uh, NPCI given permission to use this UPI platform for international mobile transfer. Okay, but, but this member bank have to ensure such type of accounts are allowed as per foreign exchange management rules uh, जो आरबीआई लेके आई है उसके तहत ही ये लोग काम कर पाए। ऐसा नहीं कि आप बिंदास जितना चाहे उतना भेज दीजिए या जितना उसके रूल्स के अंडर भी आपको कितना ट्रांजैक्शन चार्जेस रहेगा, राइट, पर ट्रांजैक्शन कितना कटेगा आपको, ये सारे रूल्स होते हैं, उसके अंडर ही इसको डेवलप किया गया है दोस्तों, राइट। तो यहाँ पे यूपीआई यूपीआई आपने बहुत बार सुन लिया होगा, तो मैं यूपीआई के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। So UPI is nothing but is a real time payment system दोस्तों। ओके, सो यूपीआई क्या होता है? एक रियल टाइम पेमेंट सिस्टम होता है जो कि 2016 में लॉन्च किया गया था एनपीसीआई के द्वारा, ये भी याद रख लीजिए। ओके, और ये जो है मल्टीपल बैंक्स को लिंक करता है दोस्तों, चाहे वो एक्सिस हो, चाहे वो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो या फिर प्राइवेट बैंक, सबको लिंक कर देता है। ओके, एंड एनपीसीआई जो है एक आरबीआई का इनिशिएटिव है। Okay, RBI not not only RBI, RBI और इंडियन बैंक एसोसिएशन का इनिशिएटिव है दोस्तों, दोनों ने मिलके इस एनपीसीआई को डेवलप किया है। ठीक है, तो उसे किसके अंडर डेवलप किया था? Under payment and settlements act 2007 के अंदर इसको डेवलप किया था। ठीक है, और एनपीसीआई क्या है? एनपीसीआई एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी रिटेल पेमेंट्स उसको प्रॉपरली सेटल करता है दोस्तों। ओके, अभी तो एनआरआई और एन you know NREs को भी अलो कर दिया है, they can up to ten countries तक they can use this platform. I hope कि जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैंने कवर कर लिया। तो चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है World Economic Forum releases global risk report दोस्तों। तो इससे पहले मेरा प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ग्लोबल इकोनॉमिक रिपोर्ट को रिलीज़ किया गया था, जिसे हम जीईआर कहते हैं। अगर अभी तक आपने मेरा प्रीवियस लेक्चर जो इंपॉर्टेंट current affairs वो नहीं देखा तो देखिए, मैंने उसमें क्लियरली आपको डिस्कस किया हुआ है।
तो दूसरी रिपोर्ट आई है इनकी जिसका नाम है जी आर आर, यानी ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट यहाँ। और ये जो रिपोर्ट पब्लिश्ड एनुअली पब्लिश की जाती है based on global risk perception survey. ये पांच कैटेगरी पे फोकस करी है दोस्तों। ठीक है, क्या क्या कैटेगरी है पांच है? तो एक जो आपको इकोनॉमिक हो गया, राइट, दूसरा एनवायरमेंटल हो गया, तीसरा geopolitical, societal and technological. These are the five categories where it works. Okay, and global risk is defined as possibility of occurrence of an event or condition which it occurs would negatively impact a significant proportion of global GDP. Okay, और global risk rank by severity over long term and short term. जो भी ग्लोबल रिस्क इन लोगों ने रैंक किया है ना, जो जो कंट्रीज को, they mainly depend upon the short and long term दोस्तों। तो अभी देखते हैं क्या क्या फाइंडिंग्स है दोस्तों। So top five risk for India और पहला लिखा है इन्होंने डिजिटल इनइक्वालिटी। यहाँ पे इंडिया में बहुत सारी डिजिटल इनइक्वालिटी हमको देखने को मिलेगी। ठीक है, दूसरा बात करें जियोपॉलिटिकल कॉन्टेस्ट हो गया दोस्तों। ओके, आप सभी लोग जानते हैं कि किस तरह से हमारे इंडिया में जियोपॉलिटिकल होता है। एंड तीसरी बात बात करें तो कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस। कई सारे सिटीज़ है, no they are very highly costly made and many cities are low cost, जैसे हैदराबाद हो गया। उसके बाद आपको डेट क्राइसिस हो गया दोस्तों, ठीक, उसके बाद नेचुरल डिजास्टर्स हो गए, अर्थक्वेक हो गया, सुनामी हो गया, यू नो फ्लड्स हो गए, so everything will be there. So this are the five points top five risk for you know India. उसके अलावा भी जो है अगर बात करें तो cost of living in next two years dominate करने वाला है, बिकॉज क्लाइमेट एक्शन फेलूर, इसकी वजह से जो है क्या है कॉस्ट ऑफ लिविंग भी जो है बढ़ने वाली है आने वाले यू नो नेक्स्ट टू ईयर्स की बात कर रहा हूँ मैं। Cost of living will also get increase दोस्तों, ठीक है। Economic after effects of COVID nineteen जो हुआ है, उसके बाद जो यूएस सॉरी यूएसए बोल रहा हूँ, रशिया और यूक्रेन का जो वार है, राइट, उनके वजह से जो है किस तरह का इन्फ्लेशन इंक्रीज हो चुका है दोस्तों। पूरे वर्ल्ड में इन्फ्लेशन छाया हुआ है। Okay, there is a inflation rise and rapid normalisation of monetary policy, low investment होने की वजह से कई क्यों सारे इन्वेस्टर्स अपना पैसा पुल आउट कर रहे हैं due to this inflation, they are not able to generate the profits, right. And there only thirty four percent of climate finance currently allocated to climate adoption. कितना? ओनली थर्टी फोर परसेंट ही इसको एलोकेट किया है प्रॉपरली क्लाइमेट फाइनेंस का। Right, so these are the very important point, that's why that India is at the top risk. Okay, और क्या क्या रिस्क है वो भी मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा इन्होंने कुछ रिकमेंडेशंस भी दिए हैं, because it investing in multi domain cross sector risk preparedness, वहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, and improving risk identification and foresight, okay, and rebuilding and strengthening global risk preparedness cooperation दोस्तों। Okay, we can develop, you know, we can build and develop this global risk preparedness cooperation so that next time we can easily handle to this. Okay, so recommendation में ये लोग ही देते हैं, अच्छी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, India recycle only thirty percent, कितना?
सिर्फ 30% of 3.4 million ton plastic waste generated annually. Okay, जो 3.4 MT जनरेट होता है हर साल, उसमें सिर्फ हम लोग 30% ही रिसाइकिल कर पा रहे हैं। ऐसा क्यों? बाकी का 70% किधर गया? Okay, so it is ultimately damaging to environment, right? It will ultimately dumping into ocean waters. Okay, ocean पानी में इसको डंप किया जा रहा है प्लास्टिक बॉटल्स को। Sorry for my handwriting. So report title जो कि innovation in plastic the potential and possibility was released by Marico Innovation Foundation, develop in association with Indian Institute of Science and Praxis Global Alliance. Okay, इन्होंने कहा है कि जो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट इकोसिस्टम है इंडिया में, यहाँ पे बहुत सारे चैलेंजेस हमको देखने को मिले हैं, right? And in fact there are also opportunities, but we have to have some special emphasis on business and technological innovation, तभी जाके हमको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। But apart from that we are facing lot of challenges. So what are the key finding in this report? They have said that 3.4 million tons MT जो होता है, जो कि हर साल प्रिपेयर होता है, एंड सिर्फ 30% ही रिसाइकिल करते हैं दोस्तों। देखिए रेस्ट ऑफ प्लास्टिक वेस्ट कहाँ पे जाता है? लैंडफिल्स में जाता है, एक्वाटिक डंप्स में जाता है। मैं अभी अभी आपको बोला कि वाटर डंप, वाटर में डंप कर देते हैं ये लोग। Okay, so Maharashtra, Gujarat, Tamil Nadu contribute about 38% to total plastic waste generated. मतलब 100% अगर इंडिया में जनरेट हो रहा है तो उसमें से 38% सिर्फ तमिलनाडु, महाराष्ट्र और गुजरात, तीन ही स्टेट कर रहे हैं। देखिए कितना प्लास्टिक वेस्ट है। उसके बाद 94% ऑफ जो रिसाइकिल किया जाता है ना, वो यूजिंग मैकेनिकल रिसाइकिल मेथड में यूज़ करके इसको रिसाइकिल करते हैं। 94% ऑफ रिसाइकिल प्लास्टिक्स। राइट। सो इसका इम्पैक्ट की बात करें तो बहुत सारा इम्पैक्ट है दोस्तों, क्योंकि ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हो गए, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, राइट, मीथेन हो गया, ओके, एंड जो भी contamination of entire food chain, ये भी हो जाता है, क्योंकि माइक्रोप्ला माइक्रोप्लास्टिक्स बोलते हैं ना इसको। माइक्रोप्लास्टिक होने की वजह से क्या है, सारा कुछ कंटामिनेट होना शुरू कर देता है, सारा कुछ। एंड थ्रेट टू एनिमल्स भी होता है, because they will eat, they will eat this plastic, उनकी जान भी जा सकती है। आपने कई वीडियोस देखा होगा जहाँ पे काव के पेट में से जो प्लास्टिक्स निकलते हैं, आपने बहुत बार देखा होगा, राइट। मैराइन स्पीसीज को भी डेंजर है ये, बिकॉज मच्छी मछलियों को क्या पता होता है कि ये प्लास्टिक है, नहीं खाना है, उनके वो उनके भी जो है सडन डेथ हमको देखने को मिलता है, right. So this are the impact अगर आप मुझे पूछेंगे। सो रिकमेंडेशन की बात करें, so recommendation is nothing but landfill and incineration must be levied in India to encourage recycle दोस्तों। मतलब uh, जो भी लैंडफिल्स हम लोग कर रहे हैं ना, उसको बंद करना चाहिए या फिर इसका कोई अल्टरनेट uh, सोचना चाहिए, राइट, ताकि हम लोग रिसाइकलिंग की तरफ बढ़े, नॉट के डंपिंग की तरफ, ठीक। नेक्स्ट अगर बात करें तो pay as you throw tax लगाना चाहिए, ओके। अगर आप फेंक रहे हैं तो उस पर भी आपको एक टैक्स लगाना चाहिए कि एक किलोग्राम पे कितना प्लास्टिक है और उसके ऊपर आपको कितना जुर्माना भरना पड़ेगा दोस्तों। जुर्माना बोल लीजिए, पेनल्टी बोल लीजिए। मुझे ये बहुत ही बढ़िया लगा आइडिया जब मैं पढ़ रहा था ये, नहीं, कोई भी नहीं फेंकेगा फिर। उसके बाद अभी जो प्लास्टिक बैग्स है उसको भी रेगुलेट करना चाहिए यार, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ दो दिन के लिए प्लास्टिक बैन कर दिया, फिर तीसरे दिन वही शॉपकीपर जो है अंदर से कवर निकाल के आपको दे रहा है, right. So we should support them and कि हम लोग जो है आ, क्या बोलते हैं इसको, प्लास्टिक बैग्स यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि हम लोग कस्टमर लोग ही क्या करते हैं, जाके डिमांड करते हैं दुकान में कि भाई प्लास्टिक कवर है क्या। नो, अगर वो दे भी रहा है तो we should oppose them, right, कि अपोज करना चाहिए प्लास्टिक बैग को, नहीं चाहिए मुझे, पेपर है तो दो, वरना कोई बात नहीं। आपके घर की जो पॉलीथीन बैग हो गया या क्लॉथ बैग जो भी आप कहें वो लेके जाइए, but we are encouraging them to give the plastic cover, right. In fact we are standing, देखो भैया कोई भी कवर होगा आपके नीचे या <laughs> कोई दुकान में होगा, कवर दे दीजिए, राइट। तो कोशिश कीजिएगा, it is not a you know one night game कि एक रात में सब कुछ बदल जाएगा, धीरे धीरे बदलना पड़ेगा। बट मुझे सेकंड वाला जो रिकमेंडेशन है बहुत ही बढ़िया लगा दोस्तों, पे एज यू थ्रो। <laughs> पर किलोग्राम के हिसाब से जितना प्लास्टिक आप फेंक रहे हैं ना उसके हिसाब से पेनल्टी भी लगनी पड़ेगी। तो इंडिया ने अभी तक कोई इनिशिएटिव लिया है? जी हाँ, बहुत सारे इनिशिएटिव्स हमने लिए हैं। पहला अगर बात करें तो P W N amendment rules लाए गए थे दोस्तों 2000, plastic waste management amendment rules जो है 2021 में। इसमें जो है क्या क्या, banned use single use plastic, okay, जो भी सिंगल यूज प्लास्टिक्स है उसको बैन कर दिया गया है दोस्तों, ठीक है। एंड गाइडलाइंस भी निकाले गए थे ऑन एक्सटेंडेड प्रोसीजर रिस्पॉन्सिबिलिटी बोल के, मतलब पैकेजिंग जो होता है, प्लास्टिक पैकेजिंग जो करते हैं ना, तो उस पर प्रॉपरली गाइडलाइंस फॉलो करना पड़ता है इन लोगों को, ठीक है, कि कितना वेस्ट ना करें, कितना कंट्रोल में करना पड़े, वो भी है। उसके बाद हम लोगों ने एक नेशनल डैशबोर्ड भी डिज़ाइन किया है। क्या डिज़ाइन किया? नेशनल डैशबोर्ड, ठीक है, on elimination of single use plastic, जो सिंगल यूज प्लास्टिक के एलिमिनेशन के लिए नेशनल डैशबोर्ड भी डिज़ाइन किया गया है। So this are the few important points regarding this news. I hope कि आपको you know पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ चल लेते हैं। Inaugural leader session of the voice of global south summit 2023 held, ठीक है। रिसेंटली जो इनॉग्रल लीडर सेशन है of the global south summit 2023 का जो समिट है ये रिसेंटली हुआ है दोस्तों, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं जिस तरह से ग्लोबल वोलेटिलिटी एंड अनसर्टेनिटी आ रही है, the summit is conceived by India as a platform for developing countries to share their concern, perspectives and priorities दोस्तों, ठीक है। सो ये प्लेटफॉर्म्स में आजकल के जो चैलेंजेस हैं उसके बारे में डिस्कस किया गया। मेनली जो है डेवलपिंग कंट्रीज़ को मौका दिया गया दोस्तों, लाइक इंडिया, कि किस तरह से जो है हम लोग एक प्रॉपरली इस आज के चैलेंजेस को लड़ सकते हैं, because you know the concerns over COVID nineteen pandemic, जो climate change, terrorism, okay, fragile supply chains, ongoing conflicts, debt crisis, ये सारे जो मैंने आई थिंक आपको ग्लोबल इकोनॉमिक रिपोर्ट जो पब्लिश हुई थी वो उसमें भी सेम आपको देखने को मिलेंगे, राइट। तो सारे कंसर्न, ये सारे मुद्दे उठाए गए इस सेशन में ताकि क्या-क्या चैलेंजेस हम फेस करें, उसको कैसा ओवरकम करें। एंड uh, अगर आप ग्लोबल साउथ की बात करें तो यहाँ पे आपको एशिया, अफ्रीका, साउथ अमेरिका, ये कंट्रीज़ ने अच्छे पार्टिसिपेट किया है दोस्तों, okay, because we have a you know history of colonisation and lacking role in governance of multilateral institutions, ठीक है। So that's why we have take this issue, right. So apart from this, इस सेशन में जो है इंडिया ने क्या क्या किया वो भी मैं आपको थोड़े स्टेप्स बता देता हूँ। तो इंडिया ने कहा, एक पहला एजेंडा लेके आया था इंडिया ने, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिए। हमारा एजेंडा ये था कि re energise the world, okay, what should we do, re energise the world, okay. तो रिन्यूएबल एनर्जीज जो होते हैं उस पर ज़्यादा फोकस किए। नेक्स्ट आपको जो ग्लोबलाइजेशन है इसके बारे में ज़्यादा फोकस किया गया है दोस्तों के, क्योंकि सेल्फ डिपेंडेंसी प्लस ग्लोबलाइजेशन, ये दोनों चीज़ों पे ज़्यादा फोकस किया गया है ताकि एक ह्यूमन कंटेक्स्ट या फिर ह्यूमन सेंटर ग्लोबलाइजेशन हो। It's not technology centre, it's human centre globalisation. उसके बाद हम लोगों ने इनोवेशंस के बारे में बात की, this is also very very important. क्या क्या इनोवेशंस हैं, क्या क्या टेक्नोलॉजी आउट पैट्रोनेज हुए, ओके, और किस तरह से हम सोसाइटल ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं दोस्तों, सोसाइटल ट्रांसफॉर्मेशन। उसके बाद कोऑपरेशन की बात की है हम लोगों ने। आप सभी लोग जानते हैं आजकल गवर्नमेंट जो है कोऑपरेशन पे ज़्यादा फोकस कर रही है, and because from debt creating projects to debt driven project, किस तरह से हम आगे बढ़ सकते हैं, from debt creating projects to debt ridden projects, okay, debt driven या रिडन जो भी आप कहें, डेट ड्रिवन इसमें कैसा जा सकते हैं। इस सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो इंडिया ने इस सेशन में जो है उठाया है और कई सारे सॉल्यूशंस रिकमेंडेशन भी दिया है दोस्तों, राइट। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा Supreme Court to hear plea seeking national heritage status for Ram Setu. Ram Setu तो एक बहुत ही सालों का विवाद है हमारे कंट्री में, राइट। कई लोगों का मानना है कि एक रिलीजियस साइट है, ओके, कई लोगों का जो आर्कियोलॉजिस्ट उनका कहना है कि एक नेचुरली फॉर्म्ड है। उस पर आज हम डिस्कस नहीं करेंगे। अभी जो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया वो बताएंगे। देखिए यहाँ पे कोई किसी के रिलीजियस सेंटिमेंट्स को हर्ट करना हो ऐसा कुछ नहीं है, जो न्यूज़ है वही मैं आपको पढ़ाऊंगा दोस्तों, ओके। चलिए, सो रिसेंट तमिलनाडु को ये राम सेतु जो है क्या कहते हैं इसको आडम्स ब्रिज भी कहा जाता है, जो कि एक चेन ऑफ लाइमस्टोन शॉल्स है बिटवीन पंबन आइलैंड और Rameswaram island of the south eastern coast of Tamil Nadu दोस्तों।
आगे मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा, बहुत ही क्लियरली आपको समझ में आएगा। जो साउथ कोस्ट है ना, south east coast of Tamil Nadu और मन्नार आइलैंड के बीच में इस तरह का एक लाइमस्टोन शोल्स आपको देखने को मिलेगा। रिसेंटली क्या किया, Tamil Nadu assembly also passed a resolution urging centre to resume work on Sethu Samudram ship canal project. Okay, जिसे हम एसएससीपी कहते हैं। राम सेतु अगर आपने मूवी देखा है तो आपको वही टर्म यूज़ किया गया है, सेतु समुद्रम बोल के, राइट, डायरेक्टली वही टर्म को उन्होंने यूज़ किया। तो क्या किया इन्होंने कि एक रेजोल्यूशन पास किया सेंटर को कि जो भी काम चल रहा था यहाँ पे उसको रेज्यूम किया जाए इस ब्रिज के ऊपर। But national heritage status is sought in backdrop of SSCP. तो कई सारे पिटिशंस फाइल हुए कि नेशनल हेरिटेज स्टेटस इसको घोषित कर दिया जाए दोस्तों। That envisage dredging of ship canal across the Palk Strait between India and Sri Lanka. Okay, two channels were suggested, one across Adam Bridge, okay, वह ये इस तरह का, and another through Palk Bay दोस्तों। उसका सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, 2007 में उन्होंने इस प्रोजेक्ट पे जो है क्या किया, स्टे लगा दिया था। Okay, and centre also willing to explore another route to SSP without damaging Ram Setu. तो सेंटर भी जो है कई तरह के रिपोर्ट्स बना रही है, अपने आर्कियोलॉजिस्ट को वहाँ पे भेज रही है कि स्टडी किया जाए कि, कि वाकई में ये क्या यू नो रिलीजियसली थिंग्स है यहाँ पे, या फिर कोई नेचुरली फॉर्म्ड है, या फिर हम कोई अल्टरनेट रूट ढूंढ सकते हैं दोस्तों इसको डैमेज किए बगैर, is there any alternative route, वो भी सेंटर वर्कआउट कर रही है। बट रिसेंटली तमिलनाडु ने दोबारा से इस मुद्दे को उठाया है और सेंटर से रिक्वेस्ट की है कि इसके प्रोजेक्ट के काम को स्टार्ट किया जाए। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं, देखिए this is a Sri Lanka, okay, this is Ramanathapuram, south eastern part है दोस्तों, south eastern part. Okay, this Palk Bay, you can see this is a Palk Bay. और यहाँ पे ये, ये जो देख रहे हैं this is a Ram Setu, ये समुद्रम, जो समुद्रम केनाल है ये इस तरह से काटता हुआ उसको, इसको बीच में से ब्रेक करता हुआ जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दिस इज, ये जो है आपको this is nothing but Ram Setu, right. तो शिप्स जो है पहले ऐसा you know they have to take huge turn and they need to go, but once they get an access of this they can easily go from here. तो इसलिए इस तरह का एक प्रपोज रूट बनाया गया है। तो सिग्निफिकेंस की बात करें, जैसे मैंने कहा, they will reduce the steaming distance between east and west coast of India, और it will also strengthen the national security by improving navigation for Indian coast guard and naval ships. Okay, हमारी जो नेवी की जो सिक्योरिटी है वो भी हम इंप्रूव कर सकते हैं, कल के रोज़ कोई भी अटैक नहीं कर सकेगा, तो वी आर रेडी रहते हैं वहाँ पे। और डिस्टेंस भी कम हो जाता है दोस्तों, अगर कोई वेस्ट, नो, वेस्ट और से ईस्ट जा रहा है तो इतना घूम के नहीं जाना पड़ता है उनको, कई घंटों का समय उनको बच जाता है। तो ये सिग्निफिकेंस रख के, अ, इनको यहाँ पे डेवलप करने की बात की है, बट इसके रिलेटेड बहुत सारे कंसर्न्स हैं, आप तो सभी लोग जानते हैं। तो मेन बात कहना, मेन ये है, अगर साइंटिफिकली बात करें तो it will destroy natural barrier दोस्तों, ठीक है? पूरा का पूरा बैरियर तोड़ना पड़ेगा बिटवीन बे ऑफ बंगाल और पाक ऑफ बे, बे के बीच में जो है ना, पाक बे जो कहते हैं, उसके बीच में पूरा का पूरा तोड़ना पड़ेगा। दूसरी अगर बात करें तो ऑयल एंड मरीन पोल्यूशन भी हो सकता है इसमें, राइट, ये भी इंपॉर्टेंट है। ऑयल एंड मरीन पोल्यूशन भी हो सकता है, will obviously lead to the ecological damage. Okay, ये सारे के सारे क्या लीड करते हैं, इकोलॉजिकल डैमेज ही तो लीड करते हैं, राइट। नेक्स्ट बात करें तो एडम बेस, ये जो राम सेतु है, एक मेन अभी जो चल रहा है वो एक रिलीजियस सेंटिमेंट्स है दोस्तों, ठीक है, वहाँ के लोग जो है इससे रिलीजियसली जुड़े हुए हैं, राइट। एंड ये उसके अलावा भी बात करें तो कोरल रीफ प्लेटफॉर्म जो है उसको भी थ्रेट होता है कहीं ना कहीं, क्योंकि आप सारे कोरल्स को जो है मिसप्लेस कर देंगे, it will get damage. Okay, कई हज़ारों साल पहले इसको ये डेवलप हुए थे। तो the government has to take in balance decision. So best option is they can find alternate route for it. Okay, इसको डैमेज ना करें, मेरी राय अगर पूछें, वेदर इट इज़ रिलीजियस हो या नेचुरली फॉर्म हो, that is different debate, but it should not be get damage, और the centre should have come from alternate route. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Archaeological survey of India discovered 12,000 year old miniature दोस्तों, votive stupas and Nalanda. Okay, it's not Nalanda, it's Nalanda. So votive stupas हमको मिले हैं दोस्तों, जो कि near Sarai Tila with the premises of Nalanda Mahavihara and Bihar. Nalanda आपने देखा होगा, नालंदा यूनिवर्सिटी, तो वहाँ पे हमको वोटिव स्टूपास मिले गए हैं with the premises of Nalanda Mahavihara in Bihar. Okay, stupa is nothing but it's Sanskrit for heap, is a mound like hemispherical burial structure है containing relics of Buddhist monks, याद रख लीजिए। तो वहाँ पे हमको नालंदा यूनिवर्सिटी में कई वोटिव स्टूपास देखने को मिला जो कि बारह हज़ार पुराने हैं, and it is also miniature, ऐसा नहीं कि बड़े हैं, they are very small in nature. Okay, miniature is nothing but very small and it will twelve thousand years ago. Okay, चलिए, so on this architectural feature of stupa जो है हेमिस्फेरिकल माउंड है ऑन अंडास डूम। ओके, उसके बाद आपको स्क्वायर रेलिंग रहेगा, ओके, और हरामिका जिसे हम कहते हैं, उसका central pillar supporting a triple umbrella form छतरा दोस्तों, and represent the three jewels of Buddhism. It will also enclosure wall with decorated gateway and circular terrace, जिसे हम क्या कहते हैं, मेधी भी कहते हैं, यहाँ देख लीजिए। इस टेरेस को हम क्या कहते हैं, मैं यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ, मेधी। ओके, सो इस तरह का स्ट्रक्चर यहाँ पे हमको देखने को मिला है, राइट। और नालंदा महावीरा एक one of the most important part है हमारे हिस्ट्री का, because it is an UNESCO heritage site दोस्तों।
यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट इसमें करार किया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिए, राइट। एंड ये आपको एक एक्चुअली आर्कियोलॉजिकल रिमाइन है ऑफ मोनास्टिक एंड एक स्कॉलास्टिक इंस्टीट्यूशंस का। कब कब से कब तक था? थर्ड सेंचुरी बीसी से लेकर थर्टींथ सेंचुरी बीसी तक था दोस्तों। Okay, so Gautam Buddha as well as जो भी महावीरा जैन हैं, उन्होंने यहाँ पे नालंदा में पढ़ाई, यहाँ पे स्टे किया था, यहाँ पे पढ़ाई की थी उन लोगों ने, right. Gautam Buddha and Mahavir Jain. Other famous scholars की बात करें तो आपने सुना होगा नागार्जुना, ओके, नागार्जुना की बात आपने सुना होगा, या फिर धर्मपाला बे आपने इनका भी नाम सुना होगा हिस्ट्री में, राइट। एंड जिनामात्रा, ओके, संतरशिता, ये सारे के सारे यहाँ पे ही स्टे करते थे, यहाँ पे भी पढ़ाई करते थे। एंड इसके अलावा भी मेनी और फॉरेन टूरिस्ट आल्सो, जैसे हुआंग स्वांग हो गया, right. We have a Huang Swang and we have a Itsing, right. So they are also visited here and they have also studied the culture and tradition of Buddhism and Jainism की बात करें। और ये जो है सबसे अच्छा प्रॉस्पर हुआ अंडर गुप्ता डायनेस्टी दोस्तों। गुप्ता डायनेस्टी के अंदर इसे बहुत ही बहुत प्रेफरेंस दिया गया। जो हर्षा थे of Kannauj and Pala dynasty, उनके अंडर भी जो है it get flourished. So many stupas, many shrines, many viharas और द इम्पॉर्टेंट आर्ट माना जाता है यहाँ पे, okay, which today also we can see, and even in fact after 12,000 years also we are getting, uh, we are finding it's, is it 12,000 or 1200? Let me check. Oh sorry, sorry, it's 12, 1200, sorry, it's my bad, my bad, it's a 1200 years के बाद भी हम लोगों को uh, इस तरह के वोटिव स्टूपास देखने को मिल रहे हैं, right. So we are still exploring it कि और क्या क्या वहाँ पे मिल सकता है, बट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो भी थे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको शेयर कर दिए। So let's move on to the next lecture, next topic, sorry not lecture, it's the next topic. तो नेक्स्ट करंट अफेयर है हमारा Sweden discover biggest rare earth elements deposit in Europe दोस्तों। Okay, so rare earth elements जो होते हैं आर ई ई जिसे कहा जाता है, रिसेंटली यूरोप में एक स्वीडन डिस्कवर किया है दोस्तों। So in the Arctic region, I think यहाँ पे थोड़ा कलर बदल लेता हूँ मैं, आपको भी अच्छा दिखाई देगा। So which one is fine, yellow is fine, right. चलिए, सो आर्कटिक रीजन में, राइट, सो जो कि Kiruna Sweden home to the world largest underground iron ore mine के लिए फेमस है। So this R E are the set of 17 metallic elements दोस्तों, जिसमें 15 जो है lanthanides on periodic table plus scandium और एथ्रियम है। Okay, so they are necessary components for critical sectors, जैसे कि सेलुलर टेलीफोन्स हो गया, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में यूज़ किया जाता है इन मेटल्स को, डिफेंस एप्लीकेशंस में यूज़ किया जाता है like guidance system, lasers etcetera. तो रिसेंटली रेयर अर्थ मेटल्स हमको बिगेस्ट रेयर अर्थ एलिमेंट्स मिले हैं, डिपॉजिट मिला है, तो होप कि आगे चलकर हम इसकी टेक्नोलॉजी को भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज में किस तरह से हैं, because this R E E share some common properties such as, आपको पहली पॉइंट देखेंगे तो हाई, ओके एक मिनट, तो पहला पॉइंट अगर आप देखेंगे तो इट इज़ हाईली लस्टर दोस्तों, ओके, हाई लस्टर। उसका नेक्स्ट अगर बात करेंगे तो हाई इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, राइट। उसके बाद सम, अ, इसके डिस्टिंग्विश प्रॉपर्टीज़ हैं जैसे कि, अ, ल्यूमिनेसेंस हो गया, मैग्नेटिज्म हो गया, सारे के सारे इसके प्रॉपर्टीज़ हैं। Also heavy R double E higher atomic weights are less common as compare to light R E E. Okay, clear हो गया आपको। And they are fairly distributed across many different geographical areas. अगर आप बात करेंगे तो कई सारे जोग्राफिकल एरियाज में ये डिस्ट्रीब्यूट है। मोर देन 80% ऑफ जो रेयर अर्थ एलिमेंट है ना, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रख लीजिए। 80% ऑफ रेयर अर्थ एलिमेंट्स ये आपको, अ, चाइना में देखने को मिलेंगे दोस्तों। World's rare earth processing capacity जो है या प्रोसेस करने की जो कैपेसिटी किसके पास है, वो चाइना के पास है। So India produces only 1% of global output. यहाँ देखिए सिर्फ 1% इंडिया प्रोड्यूस कर सकता है, राइट? हाँ, क्योंकि, अ, हालांकि हमारे पास कितने रिजर्व्स हैं, 6% तक रिजर्व्स हैं हमारे पास भी आर ई ई के, बट हम लोग सिर्फ 1% ही जो है इसको प्रॉपरली यूटिलाइज कर सकते हैं। इनफैक्ट इंडिया ने भी कई सारे स्टेप्स लिए। मैं रिसेंटली न्यूज़ पढ़ रहा था, एक न्यूज़पेपर में आर्टिकल था कि जो कंज विदेश इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है, इन्होंने जो है कुछ अग्रीमेंट साइन किया है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया पार्टनरशिप में, ताकि इस तरह के रेयर अर्थ एलिमेंट्स को वो लोग, अ, प्रोसेसिंग में, अ, नई टेक्नोलॉजी इनोवेशंस लेकर आए दोस्तों। तो in fact India is also getting, uh, into involve in it, but, uh, अभी बहुत आगे जाना है हम लोगों को। We need to utilise at least 4% of this old reserves जो हमारे पास है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। India US trade policy forum thirteenth India and United States TPF concluded in Washington दोस्तों। Okay, so US highlighted new, uh, issues on working up this to TPF working group. TPF का मतलब ये है कि ट्रेड पॉलिसी फोरम दोस्तों, ठीक है, कई लोग कंफ्यूज होते होंगे, ट्रेड पॉलिसी फोरम का ही फुल फॉर्म है वो। So they discuss about the bilateral decisions between the mutual interest, चाहे वो, अ, ट्रेड फैसिलिटेशन से लेकर हो या लेबर एनवायरनमेंट को लेकर हो या कुछ रेगुलेटरी प्रैक्टिसेस को लेकर उसके बारे में, अ, डिस्कशंस किए गए। They will also emphasize on the finding solution to several WTO disputes between both nations. And एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, it will provide as a continuous engagement between the two countries in the bilateral trade and investment relation. These are the two important points. First point is bilateral trade. Second point is investment relation. So these are the two points which will provide a continuous, uh, engagement between the two countries, India and USA, and TPF will play an important role between these two countries दोस्तों। Clear? चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है हमारा one world one sun one grid. So Union Minister of India, Myanmar, Thailand interconnection plan is line with one world one sun one grid program under International Solar Alliance ISA.
आईएसए का हेडक्वार्टर कहाँ पे है दोस्तों? गुरुग्राम में है। पहला ऐसा इंटरनेशनल है जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर इंडिया में है दोस्तों। And it was jointly by India और यूके में एक्चुअली डेवलप लॉन्च किया गया था COP 26 in 2021। It aim for connecting solar energy supply across border. It will be develop under World Bank technical assistance. ये तीन फेजेस में इसको डेवलप किया जाएगा दोस्तों। पहला phase it will entail the interconnectivity, के तीनों के बीच में किस तरह से इंटरकनेक्टिविटी रखा जाए with Asian continent. And apart from that second phase it will add Africa also. Okay, so last में इसको अफ्रीका मिला। और थर्ड फेज की बात करें, finally they are going globally, right. So this is important news कि one world one sun one grid, जहाँ पे India Myanmar Thailand interconnection plan सोच रहे हैं। It will carried out in three phases. First, it will deal with the interconnectivity. Second, they will include Africa. Third, it will go globally. And with the help of World Bank technical assistance, they are carrying out this process. Clear? Our next important thing, One World, One Sun, One Grid was launched by India and UK in 2021. This is also important. चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सो फसाई यानी food safety standard authority of India survey किया था, रिसेंटली एक सर्वे किया था इन्होंने। तो उन्होंने कहा कि 15% of dietary supplements were found to be unsafe for consumption. How much? 15% of dietary supplements. Okay, unsupervised consumption of dietary supplements warning poor quality products can affect cardiovascular health and kidneys दोस्तों। And FSSAI is under Ministry of Health and Family Welfare. This is also very very important दोस्तों। फसाई क्या है? Is an under Ministry of Health and Family Welfare. And uh, unsupervised consumption of dietary supplements warning poor quality products भी जो है क्या होता है, कई तरह के कार्डियक अरेस्ट हमको देखने को मिलते हैं, राइट। सो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आई है। तो very short range air defence system जिसका नाम है वी शोराद मिसाइल सिस्टम को लॉन्च किया गया। So recently defence acquisition council, इनका काम है कि no they will provide the contracts to the DRDO ISRO ताकि मिसाइल्स डेवलप कर पाए। They accorded acceptance of necessity to procure V SHORAD homing missile system दोस्तों। ओके, ये एक actually man portal man portable air defence system है। इट इज पोर्टेबल नाउ, कहाँ पे भी आप लेके जा सकते हैं। इट इज मैन पैट जिसे कहा जाता है। Design and develop by DRDO. और ख़ास बात यह है कि it was develop in India only, but it means that is indigenously develop इसको किया गया है, ठीक है। चलिए इससे पहले मैं थोड़ा फसाई के बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो है एक ऑटोनोमस स्टैट्यूटरी बॉडी है दोस्तों, यहाँ मिस कर दिया था मैं, जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। It is autonomy plus it is a statutory body दोस्तों।
ठीक है। और ये जो है अंडर फसाई एक्ट 2006 के अंडर इसको एस्टेब्लिश किया गया था। इसका काम क्या है? It regulates, monitor, manufacture, process, distribution of the food. और इसका हेडक्वार्टर की बात करें, ये आपको दिल्ली में है, ठीक है, clear. It is an autonomous statutory body, this is important point. Okay, तो ये चीज़ मैं भूल गया था जो कि एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट जब अब दोबारा हम आते हैं इसी पे, एंड जैसे मैंने कहा कि एक मैन पैड्स, जैसे कि man portable air defence system है दोस्तों, एंड ये एक्चुअली आपको लो एल्टीट्यूड के लिए डिज़ाइन किया गया है, okay? जो टारगेट करते हैं लो एल्टीट्यूड्स, एरियल थ्रेट्स जो होते हैं उसको टारगेट करने के लिए। And they are also light weight, इसीलिए तो इसको पोर्टेबल कहते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह ये लेके जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। And it can be fired with individual हो गया या ग्रुप्स हो गया, उसके ज़रिए से भी आप इसको फायर कर सकते हैं। इट इज़ वेरी ईजी, एक इंडिविजुअल भी इसको फायर कर सकता है, ओके, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ सॉलिड मोटर रखा होता है और थोड़ी जो रिएक्शन कंट्रोल टेक्नोलॉजी यूज़ करके इसको बस डेवलप किया गया है। इट इज़ वेरी यूजफुल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं credit default swaps, right. So credit default swaps, recently SEBI has allowed alternative investment funds to participate in CDS दोस्तों। Okay. देखिए AIF होता क्या है, बहुत बार आपने देखा होगा। AIF is nothing but it's a privately pooled investment fund दोस्तों। चाहे आप उसमें फंडिंग एक ग्रुप बना लीजिए, सपोज मान लीजिए मैं एक आ, मैं क्या करता हूँ कि कई सारे कंपनीज मैं फंड रेज करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, जो भी प्राइवेट फंड है या फिर इंडियन रिसोर्स है, एक जगह पूल कर दूंगा दोस्तों। Okay, they will also get profit and I will also get profit from this. Okay, कोई भी कंपनी हो या बॉडी कॉर्पोरेट या लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में, दे विल एक जगह जमा करते हैं लोग पैसे। And CDS is a financial derivative that allow an investor to swap offset their credit risk with that of another investor. Okay, so what is it is also financial derivative. ये क्या करता है, जो भी इन्वेस्टर है वो जो है अपने जो भी एसेट्स है credit risk, they will swap with the another investor. There is nothing but CDS. तो अभी जितना भी पैसा हम लोग AIF के अंडर जमा कर रहे हैं वो सारा कुछ अब हम स्वैप भी कर सकते हैं दोस्तों into another currency. This is called credit default swaps. चलिए next, basmati rice. Recently Food Safety Standard Authority of India specified identity standards for basmati rice. Basmati rice is a premium variety of rice cultivated in Himalayan foothills of Indian subcontinent. Okay, और Indian accounts for about two third, याद रख लीजिए कितना, two third of its global supply है हमारे बासमती के। और ये आप लॉन्ग ग्रेन साइज के लिए फेमस है, जैसे कि आप इमेज पे भी देख पा रहे हैं। फ्लफी टेक्सचर होता है, यूनिक इनहेरेंट होती है और कुछ अरोमा भी होता है दोस्तों, इसमें फ्लेवर भी होता है, राइट। सो कई तरह के एड्स आपने देखे होंगे। So uniqueness is attributed to aro agro climatic condition as well as method of harvesting, processing and ageing of rice, जिसे हम क्या कहते हैं, बासमती राइस कहते हैं। कि तो इसके लिए रिसेंटली फसाई ने कुछ स्टैंडर्ड्स को डिज़ाइन किए गए हैं in order to maintain their premium quality.
तो next important which is related to ecology and environment की बात करें तो क्या हुआ है recently, white tufted royal butterfly दोस्तों, रिसेंटली रेयर बटरफ्लाई स्पीसीज हमको देखने को मिला है इन केरला। ओके, जिसका केरला पे कहाँ पे दोस्तों, कलियाड़, यहाँ देख लीजिए। ज़्यादातर बटरफ्लाई हमको केरला में ही देखने को मिलते हैं, पता नहीं क्यों। It was earlier spotted in Agasthyarkoodam and Shindore wildlife sanctuary, और इसको जो है शेड्यूल टू के अंदर रखा गया है। ओके, सेकंड शेड्यूल के अंदर रखा गया अंदर wild life protection act 1972। Butterflies along with the moth and the skippers make up insect order Lepidoptera. Okay, और लेपोडोप्टेरन एक्चुअली एक बटरफ्लाई साइकिल का नाम है जिसमें चार स्टेजेस होते हैं। एक हो गया लार्वा हो गया, प्यूपा हो गया एंड अडल्ट हो गया दोस्तों। ठीक है, याद रख लीजिए, थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है, बल्कि current affairs तो यही ये दो पॉइंट्स ही हैं कि इसका नाम क्या है ये पूछ सकता है आपको, और कौन से शेड्यूल के अंदर रखा है ये भी आपको पूछ सकता है। And this is lepidopteran cycle होती है, जो बटरफ्लाई किस तरह से पैदा होके चार स्टेजों में अडल्ट बनता है, वो मैंने आपको यहाँ पे बताया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है हमारी uranium contamination in ground water. तो recently central ground water report, okay, तो सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड ने क्या किया, एक रिपोर्ट को पब्लिश किया दोस्तों। ठीक है, जिन्होंने बारह स्टेट्स को हाईलाइट किया जहां पे uranium levels beyond permissible limit हमको पाए गए। क्योंकि अगर आप देखेंगे जो सेफ लेवल्स है जो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी किया गया था वो सिर्फ थर्टी पार्ट्स पर बिलियन था, यानी थर्टी पी पी एम जो हम कहते हैं ना, उतना ही था दोस्तों, थर्टी पी पी बी जो भी आप कहें। और इसमें सबसे ज़्यादा वर्स्ट सिटी निकली है पंजाब, उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है हरियाणा। ठीक है, so this cases of uranium contamination क्यों होता है, नेचुरल यूरेनियम होने की वजह से, या फिर आप ज़्यादा ओवर एक्सप्लॉइट कर रहे हैं ग्राउंड वाटर, उसके वजह से हो जाता है। Bicarbonates use to bring uranium, lot of salts and rocks लेके आते हैं, राइट। और उसके कई तरह के एडवर्स इफेक्ट्स भी होते हैं दोस्तों, राइट। रेनल फंक्शन के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है, किडनी डिसीजेस आते हैं आपको, बोन टॉक्सिटी होती है। तो एस you know it's यहाँ पे कई तरह के स्टेप्स लेने पड़ेंगे ताकि जो भी यूरेनियम कंटेमिनेशन है उसको रिड्यूस कर पाए, specially by Punjab and Haryana. Okay, यहाँ पे आप देख सकते हैं हाई ऑन यूरेनियम कौन से कौन से स्टेट्स हैं। देखिए पंजाब में ही आपको ज़्यादातर यूरेनियम ट्रेसेस पाए जाएंगे। ओके, सेवेंटी नाइन डिस्ट्रिक्ट्स आपको बताया गया इन सोलह स्टेट्स में, सिक्सटीन स्टेट्स में। उसके बाद जो है राजस्थान हो गया, राइट, उसके बाद हरियाणा हो गया इधर, राइट, गुजरात, महाराष्ट्र में सिर्फ थोड़ा कम है, एक ही है वहाँ पे। साउथ में देखेंगे तो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना ये इक्वल है यहाँ पे। राइट, नॉर्थ में अगर आप जाएंगे तो हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर में पाए गए। ईस्ट में आपको सबसे ज़्यादा वेस्ट बंगाल के पास है यूरेनियम ट्रेसेस पाए गए। So it's very dangerous, but naturally occur कर रहे हैं तो हम कुछ नहीं कह सकते उनको, आ, उसको जो है कोई और अल्टरनेट मेथड्स करने पड़ेंगे। बट ये जो ओवर एक्सप्लॉइट कर रहे हैं ना ग्राउंड वाटर को, उसके वजह से जो है इनकी जो डेंसिटी है वो भी बढ़ती जा रही है दोस्तों। We need to overcome this, right.
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, लास्ट टॉपिक है हमारा प्लेसेस इन न्यूज़। तो रिसेंटली क्या हुआ, इंडिया और गुयाना ने अग्रीमेंट साइन किया है to cooperate in oil and gas sector दोस्तों। तो इसलिए Guyana is very important. So you can see in the map, so Guyana is located in north eastern coast of South America दोस्तों। साउथ अमेरिका के जो नॉर्थ ईस्ट में है वहाँ पे लाई करता है and it is a part of Guianas, the region in north eastern और साउथ अमेरिकन आइलैंड होते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे boundary, it is Suriname is a border, Brazil is the border of this, Venezuela को टच करता है ये, और फ्रेंच गुयाना को भी ये टच करता है दोस्तों। So this are the few boundaries we need to take in mind, right. और ये ग्यूनियास रीजन में आता है दोस्तों, जहाँ पे ओल्ड स्टेबल जियोलॉजिकल फॉर्मेशन हमको देखने को मिला नॉर्दर्न कोस्ट में। और यहाँ पे ज्योग्राफी की बात करें तो मोस्ट रोलिंग हाईलैंड्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। लो कोस्टल प्लेन है, savanna in south, highest point Mount Roraima, very very important है। गियाना का हाईएस्ट पॉइंट माउंट रोरेमा। और लोएस्ट पॉइंट पॉइंट की बात करें तो अटलांटिक ओशन दोस्तों, here lowest point is Atlantic Ocean, right. तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, युगांडा भी जो है रिसेंटली न्यूज़ में रहा है, क्योंकि इन्होंने क्या किया, Uganda declares end to deadly Ebola outbreak. तो फाइनली इन्होंने ओवरकम कर दिया इसको। सो युगांडा भी न्यूज़ में रहा। तो इसका कैपिटल कंपाला है, आप देख सकते हैं कंपाला कहाँ पे है मैप में, राइट। और boundaries is the world second most populous landlocked country, okay, this is very important. दुनिया का सेकंड ऐसा है लैंडलॉक कंट्री जब सबसे ज़्यादा पॉपुलर माना जाता है। It is located in East Central Africa, population बहुत ज़्यादा है यहाँ पे युगांडा में। इसके बॉर्डर की बात करें तो आपको देखिए यहाँ पे सूडान ऊपर देखने को मिलेगा, इधर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है यहाँ पे, ओके, नीचे रवांडा है, तंजानिया है दोस्तों, एंड केनिया भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, राइट। इसकी ज्योग्राफी की बात करें तो हाईएस्ट पॉइंट है Margherita peak on Mount Stanley of Rwenzori range. और यहाँ पे ग्रेट अफ्रीकन लेक्स का रीजन भी है, जैसे लेक विक्टोरिया का थोड़ा पोर्शन यहाँ से भी जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं Lake Victoria, it is touching to the Kampala which is the capital of Uganda. Other lakes, Lake Edward हो गया, Lake George, Lake Albert, okay. Rivers की बात करें तो Albert Nile and Victoria Nile, okay. So Lake Albert भी है यहाँ पे, अल्बर्ट नाइल भी यहाँ से जाती है और विक्टोरिया लेक भी यहाँ से जाती है। So this is about this today's current affairs. तो 14 और 15 दोनों को मिला के मैंने पढ़ाया, तो इसलिए थोड़ा आज का लेक्चर लेंथी हो गया है। डेली हम सिर्फ 30 या 40 मिनट्स में कवर कर लेते हैं। I think today it will get beyond 40 minutes, but important current affairs has been discuss which are very important for UPSC examination. तो चलिए मिलता हूँ मैं आपको अगले लेक्चर में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, stay safe, stay healthy. Thank you so much.